सोचो बचपन से आपने किसी के बारे में सिर्फ बुरी बातें सुनी हो, बुरी नहीं एकदम डरावनी टाइप की खून वाली कहानियाँ। उसको सिर्फ दो घंटे की फिल्म देखने के बाद आप पूरी तरह भूल सकते हो। काम मुश्किल है ना, लेकिन कोशिश तो की गई है। gangubai Kathiawadi ये मशहूर है बॉम्बे की माफिया क्वीन के नाम से। लोग धंधे में अपना दिमाग बेचते हैं, मैडम ने शरीर की बोली लगाई और बदले में धीरे धीरे पूरा शहर खरीद लिया। अब इसी नाम पर डायरेक्टर कम जादूगर Sanjay Leela Bhansali ने एक फिल्म निकाली है। आप तो जानते ही हो संजय सर की फिल्म बोले तो once in a lifetime experience. लेकिन एक रियल लाइफ विलन को रील फिल्म का हीरो बनाना काम करेगा कि नहीं, पैसा वसूल या पैसा बर्बाद। टेंशन नॉट, अभी हम जिंदा हैं मेरे दोस्त, बस आगे सुनते चले जाओ, सारे जवाब मिलेंगे। हाँ तो gangubai की एंट्री होती है बिजनेस में। इनका ऑफिस है बदनाम गली के मकान का कमरा, जिसमें रात बिताने के बदले पैसे मिल जाते हैं जिंदगी की गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए। लेकिन फिर इस बिजनेस में होती है क्राइम की एंट्री, जब बॉम्बे का सबसे खतरनाक डॉन खुद चलकर gangubai की मदद करने आता है। अब बिजनेस हो गया, क्राइम भी हो गया, इसके बाद क्या? आप खुद समझदार हो, पॉलिटिक्स, राजनीति, जिससे gangubai को पूरी दुनिया में पहचान मिल जाती है। अभी gangubai सेक्स वर्कर से बन जाती है सोशल वर्कर, और विलन के सीने में हीरो वाला दिल सबको अपना फैन बनने पे मजबूर कर देता है। बस जी हो गई फिल्म खत्म। सीधी सिंपल कहानी है, no twist, no surprises, no action, only drama. बहुत सारा मेलो ड्रामा विद खूब सारा इमोशंस एंड नाच गाना। ये हो गया एक लाइन वाला review. अब सीधा मुद्दे की बात, फिल्म देखनी चाहिए या फिर घर पे ओटीटी के रास्ते टीवी स्क्रीन पे आने का इंतजार करना बढ़िया रहेगा? जवाब हाँ भी है और ना भी है। अरे भाई घबराओ मत, मैं कोई डिप्लोमेटिक आंसर नहीं दूंगी। अगर आप Sanjay Leela Bhansali के फैन हो तो जवाब है ना, नो, बिल्कुल नहीं। ओटीटी वाला ऑप्शन बेहतर है। gangubai भंसाली सर की बेस्ट फिल्म तो कहीं से भी नहीं है। लेकिन Alia Bhatt के दीवाने हो तो बड़ा वाला यस, फिल्म को थिएटर में जाके जरूर देखो, ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। आलिया के करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस है ये, बिना किसी शक के। फिल्म की खासियत है कि पूरी दुनिया में से आप कहीं से भी इसको देख रहे हो, लेकिन ढाई घंटे के लिए आप सिर्फ कमाठीपुरा के अंदर रहोगे। लंबे चौड़े रंग बिरंगे सेट्स हैं, उसके ऊपर जबरदस्त सिनेमेटोग्राफी आंखों को पूरा सुकून देगी। साथ में रेट्रो जमाने वाला थीम जो क्लासिक बॉलीवुड की पहचान है, उसकी यादें भी ताजा हो जाएंगी। हाँ, लेकिन आंखों के बाद कानों के साथ इस बार भंसाली सर ने कुछ खास जस्टिस नहीं किया। फिल्म का म्यूजिक एवरेज है, ठीक ठाक, स्पेशल टाइप का नहीं है जैसे कि पुरानी फिल्मों में था। अब उम्मीद जहाँ ज्यादा होती है वहाँ दिल टूटने का खतरा बढ़ जाता है। मजा आया ना डायलॉग सुन के? बस ऐसे ही कड़क डायलॉग सुनने को जरूर मिलेंगे फिल्म में, जिसपे खुल के ताली मारने का मन करेगा। राइटिंग कमाल की है, उससे कोई शिकायत नहीं है मुझे। अब बॉस फिल्म का सबसे बेस्ट पार्ट, जिसके बिना gangubai की रियल जिंदगी और ये रील वाली फिल्म दोनों ठंडे पड़ जाते। कैमियोज छोटे छोटे लेकिन दमदार खतरनाक। Ajay Devgn super duper performance. Gangubai पे बनी फिल्म के अंदर gangubai से ज्यादा ऑडियंस को किसी दूसरे कैरेक्टर के लिए एक्साइटेड करना, ये काम सिर्फ Ajay Devgn कर सकते हैं। जब जब ये स्क्रीन पे आएंगे, सीधी सादी फिल्म में एकदम आग सी लग जाती है। कहानी में रोल लंबा नहीं बड़ा होना चाहिए, Ajay Devgn ने ये प्रूव कर दिया है लिटरली।
दूसरे नंबर पर विजय राज, इनके लिए तालियां सीटियां कम पड़ेंगी, लाउड स्पीकर पे चिल्ला चिल्ला कर तारीफ करने का दिल कर रहा है मेरा। न नर न नारी फिर भी सब पे भारी, इनके खुद के मुंह से बोला गया ये डायलॉग बिल्कुल परफेक्ट है इनकी एक्टिंग के लिए, जिसका कोई कॉम्पिटिशन नहीं है इस पूरी फिल्म के अंदर। Salute boss. बाकी सपोर्टिंग रोल्स में सीमा मैम कमाल है, खुद से नफरत करने पे किसी इंसान को मजबूर कर देना सबसे कठिन काम होता है एक्टिंग में। जिम ओ जिम, ये तो अलग ही मिट्टी के बने हैं। एक नेगेटिव फिल्म में भी पॉजिटिव एनर्जी डालना कोई इनसे सीखे भाई। अब देखो ये तो हो गई सारी बढ़िया वाली बातें, अब शिकायत सुनने की बारी है जो इन सारी अच्छी बातों पे भारी पड़ जाती है और जिसने पूरी फिल्म का काम तमाम कर दिया। फिल्म का टॉपिक कंट्रोवर्शियल था, हम सब जानते हैं, लेकिन इसका मैसेज तो भंसाली सर के हाथों में था। क्लाइमैक्स ऐसा होना चाहिए जो gangubai के सच को बाहर रखे, लेकिन क्लाइमैक्स में लिटरली प्रोस्टिट्यूशन को जस्टिफाई करने की कोशिश की गई है, वो भी बेढंगे एग्जाम्पल्स के साथ। अगर सेक्स वर्कर नहीं होंगे तो मर्द सड़क पर घूमने वाली ज्यादा औरतों को अपनी हवस का शिकार बनाएंगे। ये कैसा पॉइंट है भाई, कोई लॉजिक है इस बात का? एक शिकायत ये भी है कि gangubai की कहानी सिर्फ साफ चश्मे से क्यों दिखाई गई। मैडम को माफिया क्वीन बुलाया जाता है, वो वाला साइड तो दिखाया ही नहीं। जैसे once upon a time in Mumbai, Sultan Mirza दिल का आदमी बढ़िया है, लेकिन है तो अंडरवर्ल्ड डॉन ना, वही चीज तो फिल्म को दमदार बनाती है। लेकिन gangubai में ये सब कुछ गायब हो चुका है, सिर्फ कहानी का अच्छा वाला साइड दिखाया गया है, जिसकी वजह से फिल्म अधूरी रह जाती है, इनकम्प्लीट। मैं फिर से बोल देती हूँ, Alia Bhatt इस फिल्म की बैकबोन है और gangubai उनके करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस है। एक्टिंग पे कोई सवाल नहीं उठा सकता, बंदी ने मेहनत की है जो नजर भी आती है। लेकिन gangubai के अराउंड जो साइड एक्टर्स हैं वो कमाठीपुरा में ज्यादा फिट बैठती हैं, सच के नजदीक हैं, जबकि आलिया को सिर्फ मेकअप की दुकान बनाकर प्रेजेंट किया गया है, जिससे फिल्म की असलियत कमजोर पड़ जाती है। आपको आलिया एज एक्टर दिखेंगी, अच्छी भी लगेंगी, लेकिन gangubai कहीं नजर नहीं आती। तो यार मेरी तरफ से फिल्म को मिलेंगे पांच में से तीन स्टार्स। एक तो सबसे पहले कैमियोज के लिए, जिसके बिना gangubai सिर्फ एक मामूली बॉलीवुड फिल्म बन के रह जाती। दूसरा रेट्रो जमाने की यादें ताजा करने वाली सिनेमेटोग्राफी, साथ में दमदार पावरफुल इमोशनल डायलॉग्स। तीसरा for Alia and just Alia, बंदी ने दिल लगाकर काम किया है और ये तो सिर्फ शुरुआत है। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा ना चाहते हुए भी फिल्म के थ्रू एक नेगेटिव मैसेज देने के लिए, जिसपे हंसी भी आती है और थोड़ा गुस्सा भी। और दूसरा स्टार कटेगा काफी एवरेज म्यूजिक के लिए, जिसकी उम्मीद नहीं लगाते हम भंसाली सर से। और साथ में gangubai का माफिया वाला साइड पूरी तरह व्हाइट वॉश मार के फिल्म के सेकंड हाफ को कमजोर करने के लिए। वैसे मारधाड़ वाली फिल्में देखना चाहते हो तो Love Hostel भी आई है ओटीटी पे, उसका review डाला है मैंने, अगर सुन के मजा आए तो वो वाली फिल्म भी इंजॉय कर सकते हो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.